इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राग है तो कहीं धुआ धुआ धुआ? क्यों कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुवे को क्यों छेलता? हो गई परताष्ट की अब इंतहा बुझे सिगरेट पीड़ी दिखे चलती जहां पबलिक प्लेस पर सिगरेट पी ना मना है उलंगन करने पर होगा जुर्माना धुम्रपान ना करें ना करने दें धुम्रपान पड़ेगा महेंगा खुशी कौन नहीं चाहता? लेकिन किस कीमत पर? धुम्रपान महेंगा पड़ता है धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है और आपके चाने वालों के लिए भी धुम्रपान पड़ेगा महेंगा सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जान लेवा है शाराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है सिगर करो ओके सर ताइम स्टार्स नाओ आपके सर दें पसाँ आपके स्यापक पत्ता प्ड़कम है झाल झाल झाल, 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 झा डॉक्टर मैं कहा हूँ आप 18 महीने से कोमा में थे सद्डनली आपका ब्रेन डेड हो गया था आप मर गए हैं ये सोच कर आपको मौचरी में रखा हुआ था और पता नहीं कैसे आपके शरीर में फिर से हरकत हुई इस मिराकल मेरे मेडिकल प्रोफेशन में मैं ऐसा मिराकल पहली बार देख रहा हूँ या वेरी लक्टर मेरे माबाप का है ख़वर कर दिया है वो आते ही होंगे बेटा बेटा बगवान तेरी उपर बढ़ा थे हमने सोचा दुबारा आख नहीं खोले लेकिन तुम ठीक होगे बेटा ये सर्ग अस उपर वाले की क्रिपा है बेटा डोक्टर कौन है ये लोग क्या कह रहें सर्ग ये लोग मेरे माबाप नहीं है ये क्या कह रहे हो गोडसे? तुम हमें क्यों नहीं पहचान पा रहे हो? मेरा नाम गोडसे नहीं है. मेरा नाम बोस है. बोस नहीं बिटा, तुम्हारा नाम गोड से है, तुम्हारे दादाजी नथुराम गोड से के फॉलोवर थे, इसलिए तुम्हारे दादाजी ने तुम्हारा ये नाम रखा क्या है डॉक्टर, ये सिर्फ हमें ही नहीं, अपना नाम भी भूल गया क्या हुआ डॉक्टर, प्लीज, कुछ तर जबाब दीजी धबराने के बात नहीं, अक्सर जब कोई इतनी लंबी नींद के बाद उठता है तो उसे किसी को भी पैचानना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, कन्फ्यूस हो जाता है और ये तो पिछले 18 महीनों से कुमा में थे थोड़े मेडिकेशन के बाद ये बिल्कुल ठीक हो जाएंगे देर इस नथिंग तो वारी सिस्टर, डबड़ू, he is going under some stress, give him some pain killers क्या हुआ है कर दो कर दो है, जड़ हमेता है उरा इख तो हमें, जजर अ चलवा है, जड़ जब तक लाई गरेवाई, जड़ अ भी अज़ा कि अ घराम कियो अज़ है, ट्री टेमा है, जड़ है, एफ एमा है, जड़ है, तो है तो। गप तोया कि अई कर दोज een कि युच गाfahr व है युलो का, engagementsmirer not वहहे कि युच्च ओे वादा है स्कूवर प्रृतर है झालो प्रेट सो मैंने तो इस कंपनी में कभी काम नहीं किया और मेरा अकाउंट HDFC की जगह ICICI में कैसे हो गया हुआ हुआ receptor कि अजसे कंपने की अजसर सक्कीम की पेट एची आँ 5 paköglich अजसे हो अश्छ्छित काम धिन्कोता में ट Εुआर explored the जिए मनने झैिमेक कóc प्रव्ण पसंदी ॉ मिन काजसciamo कि अचाई प्ट' मेरा ATM PIN नमबर 6 1 5 0 नमस्ते सर गोड़से साब कैसे आप शाम को मिलेंगे ठीक है एई आलकॉली लीटर अरे गोड़से साब आप दिस्चाज हो गएए अभी कैसे हैं आप आपको नहीं पहचानूगी क्या सर यू अर कमपनी मुझे चेर्मेन सहाब से मिलना है आये सर गुद मौनिंग सर किसी भी हालत में यह कॉंडरेक हमें ही मिलना चाहिए सौरी पर दिस्टिमिंट सर गोड़से परसो तुम्हें हॉस्पिटल में देखा था भगवान की क्रिपा से तुम मेरे पास वापस आगए आज मेरे लिए बहुत ही अच्छा दिन है जाकर अपनी कुर्सी संभालो क्या हुआ गोड़से बोसले जी मेरा एक्सिदेंट कैसे हुआ बेती बातों को अब क्या याद करना बताईए मेरा एक्सिदेंट कैसे हुआ वो क्या है कि ये सब कुछ हमारे कमपनी का एराइबल बैनर जी ने किया था तुमने अपनी कमपनी के तीन सो करोड टर्न ओवर को तीन हजार करोड तक पहुचा कर उसकी कमपनी को गिराया तो उसकी आँखे जलने लगी इसलिए उसने तुम पर अटैक करवाया मैंने उस पर केस करके उसे कोट में जब खीचा तो वो डर से फॉरें भाग गया एक मिनट बिठा हलो बोसले जी गोड से हॉस्पिटल में नहीं मिल रहा है मुझे बहुत डर लग रहा है अरे डर किसलिए गोड से अपनी कमपनी में वापस आ गया है ये क्या किसी को बताये बगएर हॉस्पिटल से तुम डारेक्ट यहां आ गये तुम्हें अपनी कमपनी से बहुत जाधा प्यार है यह सब उस भगवान की किर्पा है अच्छा सुनो, मुझे कुछ जरूरी डॉकुमेंट्स चेक करने है मैं बस अभी जाकर आया हलो सर, गोट से जी से मिलने उनकी पैरेंस आये है वो अपने केबिन में ही बैठा हुआ है उन्हें वहीं भेज़ जो आपने उन्हें उनकी केबिन में रुखने के लिए कहा था पर वो चले गए है क्या कहा चला गया अरे रुखना अरे ये तो यहां बैठी हुई है आजा थोड़ी सी मस्ती कर ले आजा बेठ एए चमिया को इधर बेज एए कहाना यहां बेज नहीं बेज़ा तो बोस तुझे अभी सुनाओं या शम्शान पहुंचाने के बाद घिन सुनाओं अभी सुनाओं तोसुनाओं या स는 विस सुनाओं है है प्रये है इळ है हुष हाँ हुष नहीं हुष नहीं, पसम्रोप बता हमें हापरेट नहीं एई, एई, नो पार्किंग में गड़ी पार्क करके सो रहा है, चल बहार निकल, नाम बता नेम, माई नेम, महाबली, महाबली, ब्रदर अब बाहु बली, चैलान बनाने के बाद तु पकड़ेगा पतली गली देखो प्यारे लाल, इसे हैदराबाद बोलते हैं, यहाँ बसों को ब्रेक्स नहीं रहता है, रोड पर स्पीड ब्रेकस नहीं रहता है, ऐसा टैक्सियों को नो पार्किंग नहीं रहता नए हो, जहां मेरे बारे में जानकारी लो, आखिर कौन हो तुम इस ही एक क्वेश्चन ने बच्चन को मिताब बच्चन बना दिया, बस कंडेक्टर को सुपरस्टार रजनी कांथ बना दिया, ऐसा क्या, अब मुझे क्या बना देगी, मुझे नहीं सबता, यह बॉइलेंट है, तो मैं सालेंट हो जाता हूँ, चलो गाड़ी मिकालो, हलो, चलोगे क्या, शो सर, वैसे जाना कहा है, बैटो फिर बताता हूँ, मीटर पर एक्स्टर लगेगा, जितना कहोगे दे दूँगा, स्टेट बैंक और इंडिया का मैनेजर लग रहा है, मेरी तकदीर बनाने वाला टाटार बिड़ला लग रहा है, बैठिए सर, ठीक है, ठीक सिग्रेट पीने का मूड हो रहा है, सिग्रेट, मुझे लगा फिर को देखकर मूड बना, कहां से आया, बैठिए, गाड़ी रोको, गाड़ी रोको, अब क्या हो गया सर, मेरा ध्यानी नीर, सॉरी, हम लोग आगे निकल गया, मेरा घर पीछे रहे गया, वो देखो वो रहा लगता है किसी पागल से बहला पड़ा है, क्या पैसे दिये बगरे जाएंगे, सर, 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 क्या है, मेरा पैसा सर, मा भूल गया था, सॉरी, पर मुझे याद है, हां, थैंक्यू, चेंज, अ, सॉरी, भूल गया था, लेकिन मुझे अच्छे से याद है, सर, हजार का चेंज होता, तुम्हें टैक्सी क्यो चलाता सर, डॉन बन के माफिया गैंग नहीं चलाता था, सर, फोकट के पैसे नहीं लेता, कुछ काम तो ज़रूर करूँगा, लाइए ये बैग मुझे दीजे, मा, मा, वो देखिए, मा जी भी आ गई, हाथों में आरती भी ले आई, घुमाईए, अरे, कौन हो तुम लोग, इस तरह तुम लोग घर में केसे गुज़ गए, आप कौन है और यहां क्या कर रही है, मैं कौन हूँ, ये मेरा घर है, सुनिए जी, ज़रा बाहर तो आईए, क्या हु बाबो, मैं इसी घर में पैदा हुआ हूँ, कौन से साल में पैदा हुए थे, 1980 में पैदा हुआ हूँ, ज़रा बहान आओ मेरे साल, देखा तुमने, अब क्या बोलते हो, सर, आप कह रहे हैं कि आप पैदा हुए 1980 में, ये घर बना है 2010 में सर, सर ये घर आपका नहीं है, ओ, शिट, माइन ब्लोइंग, प्रापटी नो मैचिंग, परसंस नो मैचिंग, क्या है सर ये कन्फूजन, यही तो मुझे भी समझ में आ गया, क्या समझ में आ गया, सर, महेंगे घर पर कबज़ा करने वाले गैंग हो तुम लोग, इससे क्यों बात कर रहे हैं, इसी वक्त पुलिस को बुलाएं, नो पुलिस, वो लोग आने तक हम लोग यहां नहीं रहेंगे, सर चलिए आप से विंती करता हूँ, किसी और के घर को अपना घर क्यों बोल रहे हैं, सर, उसे दे के कितना गुसा कर रही है, पुलिस को बलवाकर हम दो लोग अंदर करवा देगी, चल चल रही थी, आपके आने के बाद टेल दर के जीना पड़ रहा है, सर, अब तो आप अपने घर के बाद छोड़ दीजे, सर, अब हम जब हम सफर बन गए, तो थोड़ी जान पैचान हो जाए, तो अच्छी बात है, बाइद वे, माइनेव इस महा बली, ब्रदर अब बाहु मेरा नाम क्या है, लोग मुझे गोटसे के नाम से बुलाते है, और मुझे लगता है कि मेरा नाम बोस है, मैं आपको क्या बुलाँ सर, गोटसे का मतलब शूटर, बोस मतलब फाइटर, चॉइस यॉर्स, मुझे शूटर बोट पसंद है, मैं गोटसे पर फिक्स हो जाता हू वैसे आपका गाओं कौन सा है सर माइन्ड मुंबई बोल रहा है लेकिन देल बोलता है मेरा शहर हैदराबाद है हर बाद पर ये पागल आप्शन देता है इससे जल्दी छुटकारा पाना होगा स्टाप स्टाप क्या हुआ सर फिर से आपके मावाब दिखाए दिया क्या अरे नहीं मेरी लवर दिखाए दिया लवर तुम कैसी हो मालक्षमी सुनो औरजिंटली शेरे पंजाब जाना है चलोगे आप साथ चलेंगे तो पंजाब तक जाने को तैयार हूँ ना टक मत करो चलो जल्दी तुम इस तरह मुझे नजर अंदास करके क्यों चली गई अरे कौन हो तुम जोग बहुत हो गया मालक्षमी सीरिसली बता रही हूँ मेरा नाम महालक्षमी नहीं है और तुम कौन हो मुझे नहीं पता मैं कौन हो तुम्हें नहीं पता मेरी तुमसे फर्स टाइम मुलाकात हो रही है हम दुनों लवर्स है तुम कैसी बात कर रही हो शट अप शट अप कहलो या स्टुपिड कहलो सच यही है कैसे संजाओ मैं तुम्हें नहीं पैचानती हमारी कहानी मैं तुम्हें याद देलाता हू मालक्षमी गोली मामा ओ गोली मामा पंक्चर बनाने में कितने टाइम लगेगा क्या नाम पोकारा तुने और क्या तुम्हारा जो नाम है उसी नाम से पोकारा पंक्चर छोड़ो तुम्हारी कारी वेकार है वो यहारी पेर नहीं हो सकती चाओ सॉरी राहूल तुम मेरे नाम हमेशा गलत क्यों बोलते हो सुबह खाया हूआ याद नहीं रहता तो तुम्हारा नाम कहां से याद रहेगा मामू? राहूल, स्टिल बैचलर, सर्चिंग पॉर लवर. आईए देदे, आईए. लाल साडी में ये एकदम पटाखा लग रही है ना मामा? ये है भी जबर्दस पटाखा, जहां जाती है बम फोर देती है. वो जुका क्यों नहीं? एक सेकेंड में वो पॉजेशन में आना चाहिए जी दिनी. घुटनों कॉपरेशन हुआ है दिती, इसलिए जुकना बहुत मुश्किल हो रहा है, इसमेर एड़जस्ट कर लीजिये ना. इस लड़की को यहां के सभी लोग जुग-जुग कर सलाम कर रहे है, यह मैडम यहां की कॉर्परेटर है क्या? नहीं, जिनुरेटर है. मतलब पावर देती है क्या? नहीं, लोन देती है. देदी, आपने इस दुकान के लिए लोन दी, हमारी फैमली को लाइफ दी, आप लेड़ी लेजन्ड हो दीदी, अब इस रिबन को काट कर मेरी लाइफ सेट कर दो दीदी, यह लो दीदी. दाती है, इसके लालाज का कोई हादी नहीं है. इस लड़की के बारे में, इतनी परफेक्ट इंफरमिशन तुम्हें कहां से मिली, मामा? धंडी के दिनों में, मेरे अंदर के हार्मोन्स हार्मोनियम बजाने लगे थे. मुझे मूड आया, उससे बचने के लिए मैं काउंकली खूमने लगा. लोनली नहीं रह सका, इसलिए लोनवाली लक्षमी से मिला. लोन लेकर रितावर को ढूढ़ना शुरू कर दिया. और उसके बार… क्या रे, पेमिन्ट नहीं दिया और इधरा के फ्लर्ट कर रहा है. क्या कहा? तोड़ दो इस टूबाइटू को. एक मिनिट. मारो इसे. लवर नहीं मिली, इसलिए पैसा वापस नहीं किया. इसलिए बात बर धो डाला मुझे. सब को यहीं बोल दिया, कि बात रूम में फिसल गया, इसलिए ब्यूटी स्पॉट डैमेज हुआ. मेरे नाग पर मार कर मुझे कहीं का नहीं चोड़ा उसमें. भाजे, भाजे. मेरे जखमों का बदला तु ही लेना उससे. क्यों खामखाल लड़की के साथ पंगा लेना छोड़ो ना, मामा? भाजे, भुर्राक्षे सी एक कममत सोचनों से. इंडस्ट्री के सारे विलेंस की पैकेश डील है वो. अब तुम इतना बोल रहे हो तो ठीक है, मामा? इसके लिए कोई प्लैनमेन है? तुम मान गया प्लैन अपने आप बन जाएगा, जादा कुछ करना नहीं है, एक SMS कर दो उसे कि तुझे लोन चाहिए, एक दम चिपक जाएगी तुझसे. ओके. ठांक्स अलाट. ये तिने लोगों की जिन्दिगी से खेले की तुझे तेरे Gmail को चंक मेल में बदलने के लिए तफ मेल खेच रहा हूँ. ये भी उसमें मिला कर पैक कर दो. भाज़े, भाज़े. हलो? मेरा नाम महालक्श्मी है जी. आपको अप परसनल लोन चाहिए क्या जी? मेरी तिजोरी में बहुत माल है, जरूरत नहीं है, सॉरी. आप ऐसा क्या करते हैं, सर? लोगों की भलाई का काम करता हूँ. ओ, मतलब बिजनिस है आपका? नहीं, जिम्मेदारी. आप बातें बहुत अच्छी करते हैं. टाइम पास करने का टाइम नहीं है, फोन रखता हूँ. ससससस, फोन कट मत कीजिगा. एक मिनट बात कर लीजिये ना. आखिर क्यों? आपके बॉइस में जो वाइब्रेशन है, बातों में जो मॉजिलेशन है, वो मुझे बहुत अच्छा लगा. मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि हम ज़रूर पहले कहीं मिल चुके हैं? मैं पहले किसी भी लड़की से नहीं मिलाओं. क्या बात है? सूपब! तो वो फर्स चांस मुझे क्यों नहीं दे देते? मुझे इंट्रेस्ट नहीं है. इंट्रेस्ट तो मैं दे दूँगी. क्या दोगी? ने-नी, मेरा मतलब है, मैं आपको इंट्रेस्टिंग बातें बताऊंगी. लेकिन मुझे इरिटेशन हो रही है. प्लीज, प्लीज, अपने साथ कॉफी पीने का एक चांस दे दीजे ना. फिर उन फीलिंग्स को अपने हाट के डिस्ट में सेव करके, मैं लाइफ लॉंग आपकी उन मेमरीज के साथ जी लूँगी. प्लीज, सौर्फ. बेसिकली लड़कियों को तकलीफ देना मुझे पसंद नहीं है. अब आप इतना रिक्वेस्ट कर रही हैं, तो हम कहीं जाकर कॉफी जरू पी सकते हैं. ओ, येस! शाम को छे बजे, कॉफी शॉप. चेर्स! तुझे बस में करने के लिए गुड़िया बन के आ रही है, देख रहा है ना तु भांजे? देख रहा हूँ, देख रहा हूँ, कहीं तु भी उसके जाल में तफंस तो नहीं जाएगा? मैं क्या तुम्हें कोछ चिछोरा लड़का लगता हूं, मामा? पहले तु स्टिक्ट रहते हो, बाद में स्टिक हो जाते हो, फिर भी तुम सारा कंट्रोल में रहे ना, बहुत डेंजर है, मैं अभी आता हूँ. आप ही महलक्ष्मी है ना? मेरा नाम बॉस. मैं महलक्ष्मी हूँ, आपने कैसे पैचान लिया? इतना सच देच कर आने वाली महलक्ष्मी ही हो सकती है, जस्ट गेसिंगी. यह रह जीनियस हाँ जी. एक्सक्यूज में. सर, कैपेचिनो कॉफी. अरे, ओडर देने से पहले ही है कॉफी लेकर आ गए? हमारे ओनर को किस्समें क्या चाहिए, मुझे पता है. इनकी कंट्रोल में रहने वाला रिमोट कंट्रोल में ही हूँ. ओनर? आप? यह जगा के बॉस यही है. सो नाइस. नाइस टू मीट यू. क्या हो गया जी? आपके हाथ में 440 का करंट है क्या? उतकरी. कॉफी नहीं पीए. बेसिकली मैं थोड़ा शर्मी ला हूँ. तो मेरी आखों में आखे डाल कर बात कीजिया, शर्म कम हो जाएगी. क्या हुआ आखों में कुछ गया क्या? आपकी तो आखों में भी करंट है. उन्हें देखते ही जटका लग गया. बाहन जा तो रोमेंटिक नुक λीए! क्या हो गया अजी, आप चॉंक कियो गया? कुछ कुछ हो रहा है, लेकिन क्या हो रहा है समझ में नहीं आ रहा है. आपको देखने से पहले आजसा लगा था जिसंज से प्लेट में हूँ. आपको देखने के बाद ऐसा लग रहा है जैसे पैरेशूट में लटक रहा हूँ ओहू, पैरेशूट की हवा निकल गई और हम दोनों के बीच का फासला कम हो गया मुझे भी यही चाहिए था, चलो अच्छा है अब आपका काम चालो कीजिए ना उसे तो आपने मना किया ना मैं तो कॉफी पीने की बाद कर रहा था लेकिन अगर लोन ले लेते तो मेरी मदद हो जाती ना आप फोर्स करेंगी तो मुझे लेना ही पड़ेगा लेना कोई गलत बात नहीं है जी अगर आपको घलत नहीं लगता तो मुझे चलेगा तैंक यू जल्दी वापस मिलेंगे आपके साथ वक्त बिताने के लिए नहीं नहीं कॉफी आउस का बिल बढ़ाने के लिए वेलकम तो एनी टाइम है जी टच में रहूंगी हाँ आपकी टचिंग का मैं इंतजार करूंगा जी बाई जी दीदी दीदी नाइंसाफी हो गई चलाओ मत तुम्हारे साथ जिसने भी नाइंसाफी की है मैं उसे छोड़ूंगी नहीं जल्दी बताओ बात क्या है तुम्हारी शादी करवा के मैं रिस्सेप्शन भी रखूंगी अरे नाइंसाफी शादी में नहीं पैसे की रिकवरी में हुई है तो जल्दी बताना बात क्या है वो गोरा चिट्टा जिसे तुमने दो लाख रुपे दिये वो कॉफी शॉप का अनद नहीं है हम लट गए दीदी आपकी महरभानी से मैंने बाइक सेख ले आजकल बाइक नहीं रहेगा तो लड़किया लाइक नहीं करती स्टिक के साथ आई लगता है अमारी जम के दुलाई करेगी हम को मैले कपड़े हैं जो दुलाई कर देगी ऐसा लगता है, इस प्लान में तुम भी शामिल हो टू बाई टू कौन है मामा, ये लड़की है आरे रे रे, तुम तो चाह गए हीरो आसकार अवार्ड के लिए थोड़ा सा पीछे रह गए बापरे, बापरे, क्या बात है डेविल के आगे ड्रामा मत करो डॉक्यमेंट्स मेरे हाथ में तो अभी इने सबक सिखाती हूँ ओ नो, क्या बात है डॉक्यमेंट्स में सिगनेचर नहीं दिख रहे है दीदी उस दिन तो साइंग किया था ना इसने किया था उसने, लेकिन कुछ तो गढ़बढ है दीदी क्या होगी अभांजी गायब, इट्स गॉन इस पैन से लिखी हूए इंग दो घंटे में गायब हो जाती है मामा चार सो बीसी करके इस गुगली महलक्षमी से धोखा करोगे तो तुम करो तुमे पार, हम करे तो गटार तुम दोनों के तो कनेक्शन्स ही मैं काट डालूगी इनको ऐसा मारो कि दोनों को अपनी अपनी नानिया याद आजाए मारो इने बागो हटो, चिंद कर रही हो, हटो, हटो चोड़ो इसे, मारने को बोला था उससे चिपकनी क्यों लगे तुम लोग उसकी खुश्पू ने हम पर चादू कर दिया हाँ लीबी तुझे क्या लगा, बैट से अटक करें कि तो मैं ढर जाओंगा अरे ने ने आप पर अटक कराने के लिए मेरी बुद्धी मारी गई है क्या पर आगे का प्लान बता कुछ टपोरी लोग मुझे लाइन मारते है ना इसलिए ये गेट अप करना पड़ता है सर वरना मैं तो बहुत सीधी साथी हूँ तुम तो ब्यूटी ओफ इंडिया हो ना तुमे तो सिक्यरिटी भी चाहिए अगर मैं आपको सॉरी बुल दूँ तो क्या आप कॉंप्रमाइज करेंगे सर इस रिक्वेस्ट मैं ओनेस्टी नहीं दिखाई दे रही तो ओनेस्टी के लिए क्या करना होगा सर पर सो जैसे कॉफी आउस में आक्टिंग की थी ना वैसे करके दिखाओ यह क्या के रहше है आप छोड़िये ना वो क्या है ना वो रा तुमारा हाथ हाल नहीं तुमारा हाथ याथन ही लेक्टिक का खंभा है इसी हाथ से कभी कभी पब्लिक की हेल्प भी कर देती ह hungry breast सर सरे रही है एल। के नाम पे कुछ और को नहीं कर रहीए न है अब बताओ, तुम्हारी बॉडी लेंग्विच क्या है? रीडी की हट्टी टूट गई है, सर। तुम्हारा एंगल देखने में तो अच्छा लग रहा है, लेकिन पैसा देने का मूड नहीं हो रहा है सर, मूड बनाने के लिए और क्या करना होगा? पब में आना पड़ेगा, मैं दोचा ड्रिंक पिऊँगा और तुम कुछ ठुमके लगा देना पैसे वसूल करने के मिरे पास और भी कई रास्ते हैं दीदी, अगर पैसा वसूल करना है तो इसकी बात माननी होगी, पब में जाओ न दीदी तुम्हें क्या? दीदी जाओ, दीदी जाओ, पब में जो खर्चा होगा, उससे मेरा ही तो लॉस होगा अपना पैसा वापिस पाना है, तो हमें जुकना पड़ेगा दीदी हाँ दीदी, ज़रूरी है क्या? हाँ, ज़रूरी स्टॉप इट! फ्लैश्बाक की स्टॉरी अच्छी प्रिपेर की है तुमने, लड़कियों को लाइन माने की ये कोई नई टेकनीक है क्या? महलक्ष्मी मेरा नाम महलक्ष्मी नहीं है, मन्जुला है, और मेरी कोई फाइनांस कंपनी नहीं है, मैं सॉफ्टवेर एंजिनियर हूँ, सी माई आइकार्ड ओटो? महलक्ष्मी सर, मेरा पैस अचला यसे क्लेवर को लवर भी मिल रही है, तो इस पागल को लवर है कौन यकिन करेगा? दो पैक अंतर जाएगा तो असने सचाई बहार आएगी बॉल मारेंगे तो क्या होगा सर, पैक मारेंगे तो किक आएगा इसवब कुछ भी पीनेगा मेरा मूड नहीं है मूड आने के लिए पीना ही पड़ेगा महालक्ष्मी को यकीन दिलाने के लिए, क्या करना होगा पीना पड़ेगा, नीट मारना पड़ेगा, अंदर जलेवे जॉला मुर्की को बुझाने की शक्ति इसी से आएगी आपका छोटा भाई समझ के कह रहा हूँ, थोड़ा सा पी लिजिये सर, प्लीज, प्लीज ठीके ठीके, जब तुम इतना रिक्वेस्ट करी रहे हो, तो मैं टेस्ट कर लेता हूँ अब अच्छा लगेगा, आये बैठिये, शुरू करते हैं डाला या नहीं डाला, बहुत तेज मानू पड़ता है वहुल्या, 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 वहुल्या भाई साहब, टेस्ट कर लिया? टेस्ट करने के लिए पूरा एक बाटल उडा दिया, पीने बैटेगा तो पूरा फैक्ट्री पी जाएगा वैसे असलियत में हुआ कि आप मुझे जरा बताएंगे मैं तुम्हें बेवजा डिस्टर्ब नहीं करना चाहता आपके लिए ये छोटू मरने के लिए में तयार है भाई साब, कमान बताएंगे पूर्टू पीने वाले हमेशा सची बोलते हैं मुझे भी वही सुनना है भाई मुंबई से हैदराबाद ट्रेन में आया, सही है न? येस ट्रेन से उतर कर सीधे तुमारी टैक्सी में बैठा डबल येस उसके बाद हम दोनों अच्छे दोस्त बनें और साथ में घूम रहे हैं करेक्ट है न? हाहा, ट्रिम्बल येस तो फेर, तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे भूल सकते हो? आप कोई छोटे कार्टर हो जो भूल जाओ, जिंदेगी भर याद रहोगे तो फेर, महालक्ष्मी मुझे कैसे भूल सकती है? मतलब काजु खाईये शाखत आएगी वॉखलाट मुझे पसंद नहीं, सीधे सीधे बताओ महालक्ष्मी मुझे कैसे भूल सकती है? मुझे क्या पता भाई, मुझे छोड़ दीजिए बीच रास्ते पर मुझे छोड़ कर चली जाएगी तो इस दिल को कैसे संभालूगा? क्या हो रहे कुछ समझ में नहीं आएगा? क्या करना चाहिए कुछ पता नहीं अब कहा जा रहेगा महाबनी? मेरा टाइम सही नहीं चल रहा है इसलिए पूजा करने मंदर जा रहा हूँ मैं गाड़ी में बैठा हूँ तुम्हें बुलाया बे किसने गाड़ी में बैठिये भागवान की क्रिपास से तुम फिर से दिख गई डोंट टॉक रबिश मेरे पीछे मत पड़ो कितनी बार बोला बड़ेगा मेरे साथ खेल मत खेलो प्लीज महालक्षमी ए मिस्टर पागल हो क्या तुम पुलिस कप्लेट कर दोगी तुम तुम आखिर दर्शन अच्छे से हुआ ना एक आशी गाड़ी स्टार्ट करो चला अरे छोड़ो हेल्प कोई पच्छाओ कंट्रोल रूम मेरे टाक्सी मेरे टाक्सी हट यह खडू सिया क्यों फानली इसने आपको पटा ही लिया मैड़म क्या है इसको लेकर पहली में बहुत टेंशन में हूँ उपर से तु मुझे टॉर्चर कर रहा है कैसा टॉर्चर आप दुनों मिलकर सेट हो गए है अरे यहां कोई सेटिंग मेटिंग नहीं है किटनाप मैं समाल के मेरे भाई एक बात दो मैं आपसे इतना तामजम क्यों कर रहे हो उनके रिक्विस्ट को हांग बोल दीजिए प्रॉब्लम सॉर्फ हो जाएगी प्रॉब्लम छोड़ो कहां ले जा रहे हो मुझे ए कहां जा रहे हो ए कोपी क्या लफडा है कौन है यह अबर दस्ती अंदर गुसा है मालिक आप कौन हो जी मा यह पिजाजी मुझे पहचान क्यों नहीं रहे वैसे मैंने भी तुम्हें नहीं पहचाना तो क्या आप इसके पैरंस नहीं है अरे क्या मजाक है हम इसके पैरंस नहीं है वैसे तुम कौन हो बेटी मैं इसकी लवर हूँ ये बोलके मेरे पीछे पड़ा हुआ है और अपने पैरेंट से मिलवाकर ये बात साबित करेगा ऐसा कहकर मुझे यहां ले आया क्या हुआ दिदी? ये है कौन और यहां क्या कर रहे है? पता नहीं समीर, ये अंजान इंसान मुझे और इनको अपने माबाब समझ रहा है क्या? ये कौन है? तुम शायद कोई गलत एड्रस पर आ गए हो भाई रात की पी हुई अब तक उद्री नहीं है क्या? कोई से निम्बु पानी दो, इसे ये बताओ तुम यहां आये किसके हो? बहे नंदिरी तुम तो मुझे पैचानती हो ना? नंदिरी, यहां मुझे पैचानता क्यों नहीं है? इन सबको बताओ ना किस साच क्या है, मैं तुमारा भाई हू, ये बताओ ना? मामा जी मामा जी तुने इसको हाथ लगान की हिम्मत कैसे की निकल जए यहां से मुझे घूर क्या रहा है ऐसा मारूंगा के अपना नाम तक भूल जाए का तेरा चल क्या रहा है मेरी सर्विस में अब तक मैंने ऐसा फैमिली एंटर्टीनमेंट कभी नहीं देखा मेरा डॉक्टर कहता है सुनिए आप चाय कम पीजिए आप चाय कम कर दीजिए लेकिन तुवारी स्टोरी सुनने के बाद इतनी टेंशन हो गई कि चाय पर चाय चाय पर चाय पीता चला गया लेकिन बात धजम नहीं होई तो मुझ पर बस इतनी महरवानी कर कि मुझे किया वह भी सच है सर लेकिन यह सब का विटनेस में हो यह सच नहीं है सर अपर हुआ क्या हुआ पता चलने से पहले सब कुछ हो गया था सर अचानक सुबह अमारे घर आ गया और मेरी भंजी के इजद तर हट डाला और जब मैं बीच में तो मुझे भी मारा आप इमेडियल इन पर एक्शन लीजिए वरना मैं सीधा कमिशनर तक जाऊंगा अपो जाए कमिशनर को कंप्लेंट करेंगे किसी सीनर ओफिसर को रिपोट करेंगे यह कहके डरा रहे मुझे वैसे भी मेरी परिशानी चाई पीकर खत नहीं हुई है कॉंस्टेबल संजी कुमार इन लोगों से कंप्लेंट लेकर इस पर सेक्शन 361 किड्नेप का केस लगा 261 न्यूसेंस का भी केस लगा अब तो खुश हुए अब यह लोग कान है गोर्से के माबाब यह किसी और को माबाब बोलता है कोई और इसी बेटा बोलता है सर आप फेर से बदाओ तो कोर से अमारा बेटा है यह ट्विस्ट तो शोकिंग है लेकिन फिर भी बहुत इंट्रेस्टिंग है तोना तुमने तुमारे माबाब मिल गए तो आप दोनों कहां से आये हैं हम मुंबई से आये हैं मेरे बेटे की सर पर मार लगी थी तो हो हस्पिटल में भरती किया था डॉक्टर्स की रिपोर्ट दे फीजे अब के समझ में आ गया है यह भाई साब अपने माबाब से बिछड कर कहीं पर भी जाकर तो कहां चला गया था तुझे पता है मैं कितनी डर गई थी तो अपनों को छोड़कर इन पराय लोगों के पीछे क्यों पड़ा हुआ है चलो घर चलते हैं अब आप लोग ये बेकार की नौटन की बंद करेंगे मैं आपका बेटा नहीं हो तेरे नहीं कहने से क्या होता हमारा रिष्टा थोड़ी खत्म हो जाएगा क्या तुझे कुछ भी याद नहीं है ए सुन जब तुमेरे कोक में था तो मैं बहुत खुश हुई थी ये सोच कर कि तुमेरा सहारा बनेगा हमें संभालेगा लेकिन तू तो बदल गया जिन्होंने तुझे पाल पोसकर बढ़ा किया वो माबाप तुझे याद नहीं तुझे हमसे शिकायत है तो हमें पैचानने से इनकार कर लेकिन उस बेचारी का क्या दोश है जो तेरी नाम का मंगल सुद्र पहन कर तेरा इंतिजार कर रही है तुझे अधिट ये सारे टेंडर कोट से की वज़े से मुर्गन कंपणी को मिल रहा है मेरी कंपणी कॉलाप्स हो जाएगी ये कोट से हनीमोन से वापस नहीं लौटना चाहिए है तुम्हारे ट्राइविंग तो बहुत अच्छी है क्यों एन एक्सपर्ट नो, रोमांटिक कैसे मानू? एक बात बताओ, ड्राइविंग करते वक जिसके दोनों हाथ स्टेरिंग पर हो यानि उसकी शादी नहीं हुई शादी शिदा हो तो? उसका एक ही हाथ स्टेरिंग पर रहेगा तब उसका दूसरा हाथ कहां होगा? यहाँ और सोचो अगर दोनों हाथ यहीं रहे तो फिर क्या होगा? आक्सिडेंट होगा, और क्या है? यह क्या कर रहे हो? इंट्रिस्टिंग इसे कैसे बनाती है? इसके लिए जरूरी सामगरी एक किलो प्रेम आदा किलो अनुबंद साथ ग्राम अनुराग थोड़ा भरोसा एक कप केरिंग, एक स्पून शेरिंग यह सब मिलाकर दिल के बरतन में डालकर हाट के स्टोपर स्मूधली हीट करोगे तो लाव फूट ते यार अच्छा है ना आपके हाथों से तो जहर भी अच्छा लगेगा ने तू, तुम्हें पता हॉरत हमेशा मर्द के बाईयों और क्यों रहती? क्योंकि दिल इंसान के बाईयों रहता है इसलिए यू रॉंग, ये बाईयों रहती ना इसलिए एई स्टॉप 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 क्या हो और? कोबड कोबड क्या है सुनिये, जरा आप मेरे हाथ पर गोटसे का नाम लिख देंगी प्लीज नो, नहीं करना रहे तु लेकिन क्यों नहीं करूं? तुम बहुत सेंसिटिव हो रहे तो, तेज हवा से तुम्हें तकलीफ होती है अगर तुम्हें सुई चुबेगी, तो मुझे तकलीफ हो तुम चाहो तो ये दर्द मैं सहरेता हूं लीजी गोटसे, कौन है ये नोग? मैं जिस जोशी कंपनी में काम करता हूं इसका राइबल प्रूप अंदर वान अरुब थो आप तकलीफ आप प्रूप आप तकलीफ आप प्रूप इसका राइबल भाइबल आप तकलीफ आप अंदर आप वाज अंदर कर दो कर दो कौन वारी! तुछ से शादी करने के सिर्फ तेन दिम बाद ही वो बेचारी तुझसे दूर हो गई तब से लेकर आज तक वो तेरी राह देख रही है रीतू तुझसे अब कभी मुझे कभी मुझे छोड़कर बच जाना तुम कौनों मैं नहीं जानता तुम मुझे नहीं पहचानते अब कहो कि इस टार्टू को भी नहीं पहचानते जिस पर मेरा नाम लिखा है अब भी तुम्हें मेरी बातों को यकीन नहीं है नहीं क्योंकि मुझे जनम देने वाले असली माबाप ये है और ये है मेरी असली माशुगा ये उपर वाले ये तु मेरे साथ क्या मजाग कर रहा है देखो तो बच्चा पैदा करके रोड पर छोड़ कर हम जैसों को परिशान कर रही है सुने लड़के तुम्हारे माबाप ये है बेटा इतनी बेज़ती होने के बाद तुम यहां रहना चाहते हो चाहते हो हमारे साथ वाले माबाप को छोड़ कर किसी को भी अपना माबाप बोल रहे हो ठीक है तुम्हारे माबाप कौन है ये पता करने का अब एक ही रास्ता है DNA टेस्ट अगर उस टेस्ट में ये साबित हो गया कि ये ही तुम्हारे माबाप है तो मैं भी मान लूगी कि मैं ही तुम्हारी फाइनली ये पेचिदा केस साल्व हो गया एक्स्क्यूज मी आप में से भूपती मालती दीवी कोन है हमी है डॉक्टर साब डीने टेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक ये लड़का आपी का प्रूफ हुआ है गोट से बिटा अब तो हम पर यकीन करेगा मैडम इस सच्चाई को हजम करने के लिए उसे थोड़ा सा समय लगेगा मेरे साथ हाईए मिस्टर गोट से ये आपकी ब्रेन की मेमरी सेल्स है आपके सिर में गहरी चोट लगने की वज़े से आपके ब्रेन की 70% मेमरी सेल्स डेमेज हो चुकी है और फिलहाल सिर्फ 30% सेल्सी काम कर रही है इसलिए आपको कुछ करीबी लोग ही याद रहेंगे और आप कब तक रिकवर करेंगे कुछ कहा नहीं जा सकता इसे हमारी मेरिकल टर्म में देजावू कहा जाता है इसमें किसी नई जगे पर जाने पर भी लगता है कि जैसे हम पहले भी इस जगे पर आ चुके है ठीक उसी तरह किसी इंसान को देखने पर भी ऐसा मैसूस होता है कि जैसे हम उसे पहले से पहचानते हैं ये नैचरल हुमन ब्रेन का सुभाव है आम इंसान में ये 2-3% होता है जबकि आपके लड़के को 100% है बाइद वे आपका बेटा हैदराबाद कभी आया है? बिजनस के काम से महिने में एक बार ये यहां आया करता था डोटा बस यही प्रोब्लम है इनके ब्रेन का में ट्रैक टिरेज हो गया है और सब ट्रैक ही काम कर रहा है इसलिए हैदराबाद और आसपास की जगे और यहां के आदमी ही इनको याद है मुझे लगता है इन मैडम जी और वाकिस सबको इनोंने कभी देखा होगा इसी कारण से यह इस तरह बिहेव कर रहे है मिस्टर गोड से इस समय आपका ब्रेंज जो भी आपसे कहता है उसे नजर अंदास कर आपको अपने माता-पिता की बातों को अमल मिलाना चाहिए है मा लक्ष्मी तुमसे एक बार बात कर सकता हूँ यह मेडिकल टेस्ट्स, डी एने रिपोर्ट्स यह सब नकारने वाले सच हो सकते हैं आप लोग जो कह रहे हो वो भी सही हो सकता मैं आप लोगों की बातों पर अब यकीन करने लगाऊ धीरे-धीरे सच मेरी समझ में आ रहा है तुम्हारे लिए मेरा प्यार प्यार नहीं भाम था देखो, एक सच को सौ बार बोलकर जूट साबित कर सकते हो लेकिन एक जूट को हजार बार बोल कर भी सच साबित नहीं कर सकते लेकिन तुम्हारी हालत देखकर मुझे तुम पर तरस आ रहा है तुम्हारे अंदर सच्चे प्यार की भाबना है हैट्स ओफ लेकिन अफसोस की जिस लड़की को तुम ढून रहे हो वो महलक्षमी मैं नहीं हूँ और देखो तुम्हारी एक बहुत ही प्यारी पत्नी है फैमिली है जो इस प्रॉब्लम में तुम्हारी साथ है प्लीज मुझे भूल कर मुंबई जाकर अपनी इस प्रॉब्लम की ट्रीटमेंट करवाके एक नॉर्मल इंसान की जिन्दकी जी हो मैं तुम्हारे लिए दिल से दुआ करती हूँ बाई, टेक केर बेटर ट्रीटमेंट के लिए युएस दॉक्टर से भी फूठा जा रहा है ग्रैंटपा तुने मुझे मारा क्यूँ ए मैन, वेरी फणी, वात री टॉकिंग तुने मेरे सर पे क्यू मारा मैने अपके सर पे कब मारा अज़स केम फ्रम अमेरिका मेरे ग्रैंटपा के ट्रीटमेंट के लिए आया हूँ आपको भी फर्स टाइम देख रहा हूँ तुने मुझे यहां मारा गॉल्फ शॉट मारा मैं कैसे गॉल्फ शॉट मारूंगा मेरा तो एक हाथ ही नहीं है जलो चले मुझे सांटे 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 गुट से मिटा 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 क्या हूँ तुम ठीक तो हो आँ मिटा मुट्छा मा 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 कहा ये शब्द सुनने के लिए मेरी कान तरस गए मुझ में ही कमी है ये समझ में आ गया हम लोग मुंबई चले जाते हैं मा हम अभी चलेंगे बेटा अभी चलेंगे अभी चलेंगे बेटा अभी चलेंगे करो अभी अभी करो खर बreso माँ रुक जा रुक कहां भागेगी इसने मुझे छोड़ने की कोशिश की तो क्या डाला कमर पे आस इतनी छोटी सी बात में शोर क्यों बचा रही है अच्छे खासे मुड की बाट लगा दी तुम्हें चल मेरे साथ सीधे से चल बगना जबर दस्ती ले जाओंगा एई देख मुझे इसके साथ थोड़ी मस्ती करनी दो तू इंसान है या चांदर चोड़े आप लोगों को अपने माबाप समझ कर मैंने काफी टॉर्चर किया है इस गलती को सुधारने के लिए आपसे माफी भांगने आया हुमा जी लेकिन एक बात मैं तावे से कह सकता हूँ कि मेरे आने से पहले यहाँ जरूर कुछ खलत हो रहा था सौरी बोलके हो गया चल निकल यह मेरी फैमिली का प्रॉब्लम है समझा दू फैमिली आप ही की होगी लेकिन प्रॉब्लम होगा तो कोई भी सॉल्फ कर सकता है तु यहां क्या सॉल करना आया, बीज में आकर मूड़ खराब करती है, चल्दी कल यहां से, पूर क्या रहा है बे, अगर इस लड़की से तुने कोई जबरदस्ती की, तो तुझे पीने के लिए भी पानी नसीब नहीं होगा, यह मेरी प्रापर्टी है, इसलिए मेरा इस पर चताया जाए, दुनिया पर शासन करने वाली शक्ती है यह जो तुझ जैसे शैतान को भी खतम कर दे, अरे तेरा प्रबचन तेरे बास रख और भी कर यहां से, मेरा यहां आना उपर वाले का फैसला था, लेकर यहां से जाना कब है, यह मेरा फैसला होगा है, पीटा, पीट अरे, तुझ जैसा जानवन मेरा भाई नहीं है, जो नम दिया हुआ मेरा बेटा, आँकों के सामने पागल बन के घुम रहा है, हमारी वज़े से इसकी अची हालत हो गई है, इसके लिए अब तक मैं चुपैजी रही, आज सब के सामने कहती हों कि यही मेरा बेटा है, पॉस उच्या एण मेरही पेटे हो, तु पेरे बोस हो, इमकोई कोटसे वच्च नही हो, पेरे बोस हो पैरे बोस हो, तु नहीं हो हुआ हुआ मौह तुमभी रावेड़्ट रहे रावेड़्ट तुकिसी काम जी नहीं है, पूरा खेल भी काम जिया तुने दिखो वो यहां से जिदाना लोट माए बॉस, बॉस, नहीं तुमारी मालच मी हूँ नहीं तुमारी मालच मी हूँ बहिया, उसमें बहुत दुल्किये हैं उसे तिल्कुल में छोड़ना बहिया उसमें मत छोड़ना नहीं, वहाँ कहां से भगा, भगा, जल्दी कर ऌड़ना यह, यहाँ भगा, भगा, भगा भगा पासिए पासिए लोगा एए वागो काटा भी तुम प्रेटा तो बेटा सह नहीं बाता पर तुम मेरी माँ पर हाथ उठाओगे और मैं खाबोश खड़ा देखता रहाँगा जाट के रख दूँगा यह हाथ तुझे याद है तेरी मौत मेरी हाथ हो लिकी है एंछे बारोसे कि अ उसे पूँचर को फिआए प्रह कर दो है हुआ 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 nutritional हुआ थ dönे हुआ οι्ट इस हुआ थ dedic हाँ हाँ प्र कुई प्राइब झायो प्राइब प्राइब चर्भाराइब मुझे सुलाने के लिए तू क्या तेरा बाप भी उपर से नीचे आएगा ना तो कुछ नहीं कर पाएगा तुम जैसे उसे निपटने के लिए उपर वाले ने मुझे अलग सी शक्ति दिये मेरे बदन के किसी भी हिस्से को अगर छूने की कोशिश की तो तेरा दी एंड क्या हो रहा है मा? युद युद हो रहा है यहाँ एे कौन बोल रहा है? बोरसे बोर्षए और बोस बोस? ये बोस युनिवर्सल नेम नो नीड पॉर इंट्रड़क्शन मैं कौनों पता है? भारत वाज शीफ मिनिस्टर आप दे स्टेत तम्हारी इतनी हिम्मत की सियम से इसतरा बात करो तुछ से बात करने के लिए हिम्मत किसलिए नोकिया में डॉकमों का SIMB डालो मेरा नेटवर्क तुझे नहीं पता है तेरा फ्यूचर क्या यह यह मुझे पता है तेरा तुछ फोन बहेगा जानता है क्या कर रहा है तुम अकेला है बच्चे आ लेकिन साव पर भारी हूँ नेरा टार्गेट नहीं चुपता अबे तेरे टार्गेट की ऐसी किता ऐसी किलो मीटर तक मेरी सिक्यूरिटी है कई भी छुपता ठूर निकारूंगा आएगा तो मरेगा सुबाश चेद्र बोस की डेस डेट नहीं है इस बोस का भी कुछ ऐसा ही है आ रहा हूँ आ ना तू आउ आउ आजा तो खुश किस्मत है कि तू अपने चम्चो के मरने की चीखे सुन रहा है एए तेरा मरना तो कन्फाम है जिसे याद करना है कर ले क्योंकि तुझे बचाने के लिए तेरा भाब भार्दवाज भी यहां नहीं पहुच पाएगा एक इंसान को पागल बनानी के लिए मैंने क्या-क्या नहीं किया कोशिश की कि वो अपने अस्तित्त को ही भूल जाए सक्सेस मेरे कदम चूमने ही वाली थी कि मेरे एक प्यादे की हवस की वज़े से सारा प्लान चोपट हो गया ऐसी समस्या तुमारे लिए कोई नई बात नहीं है भारतवाज बाइदवे ट्राइमेक्स कंपनी वाले अपने फार्म हाउस में हमारा वेट कर रहे हैं तुम आगे चलो मैं बाद में आता हूं आलफा टु चार्ली आल सिस्टम टार्गेट बूविंग आल स्टेशिंस अलट कि अलफा उर्का सेतना तुम चर्वर टार्मण रात लकंडि वाले वाले कुछ नंवार। वाले की अलफा तुम तुम नंपा predicting मяं युम तुम educating THE mold आ खिख से जने खिज़ द दॉणирован में सुना के आ घराइट है आख साकर्णिन लोगाउ सावर चांप उपदह नोगाई तो कि अचाने लोगाई इसाथ देख पले टेख। कि दोग्याएट प्रेख अबाई। यहाँच जुब तो प्रेख दोगोगाई लोगाई जंब्लिंग अल कास आजे मैं एंटर हो गया हूँ अब बता सीएम किस कार में है बताता हूँ मामा security alert, security alert, step down road मामा, सीएम सेगंड कार में है इतना परफेटली कैसे बता सकते हो तुम एक बी आईपी की कार को चलाने वाले ड्राइवर को तुछा टेंशन रहेगा पेरी केसिंग यही कहते है security alert, near farmhouse road, jumbling all cars मामा, मैं फर्स पॉजिशन पर जा रहा हूँ तुम फर्ड पॉजिशन ले लो ओके भाजे मामा, slow down लो कि वाजेगे यह कृए, मैं जाओ, मैं याओ, मैं त। न अबरा न अबरानदरव ये तूड फ्रैब कहात। इत्वेर श बननहें, उड जा रजो जॉन्टाओ, मुड़ू झाल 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 मोबाइल पर बहस करना मुझे पसंद नहीं है अपनी आदद है डाइरेक्ट अटाक तुझे होश भी है तु क्या कर रहा है ड्राइविंग, ड्राइविंग किया रॉंग रूट पर जाने वालों को मेरे सही रूट का सिर्फ एक सैंपल दिखाया है चारों तरफ तीन किलोमेटर तक तेरी सिक्योरिटी है न तेरे साय को भी कोई टच नहीं कर सकता न मैं तुझे तीन किलोमेटर नहीं तीन फोट के फासले पर ले आया क्यों पसीने चुट रहा है तेरी कहानी से शुरू करके मेरी कहानी पर खतम करेगा या मेरी कहानी से शुरू करके तेरी कहानी पर खतम करेगा कुछ सम्में पहले राश्टर की मुख्यमंद्री सीविया हाट अटक की वज़े से हॉस्पिटल में भरती हो गये है हाट स्ट्रोक की वज़े से उन्हें हॉस्पिटल में लागा गया है डॉक्टर, भाई साब का क्या हाल है? अब उनकी कंडिशन आउट ओफ डिंजर है। उनको जो स्ट्रोक आया था बहुत ही मैसिव स्ट्रोक था। वो उस वक्त तो उन्होंने सहलिया। लेकिन अब उनका हार्ट वीक हो चुगा है। अगर ऐसा स्ट्रोक दुबार आया, तो उनका बचना मुश्किल है। कोई टेंशन वली बात उनके कान में कभी न पहुँचे इस बात का ख्याल रखीएगा। उन्हें क्या एक बार देख सकता हूँ? वाई नाट, शूर। अरे, भाई साब, ये क्या हो गया? आज नहीं तो कल ये दिन आना ही था, मुझे अपनी नहीं जनता की फिक्रसात आ रही है। जनता की बहुत सारी समस्याय है। वो सब बात में देखेंगे, पहले आराम कर लो। अगर इन्हें फिर से स्ट्रोक आया, तो जीना मुश्किल हो जाएगा। सेवियर हाट अटेक आने की वज़े से हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री जी को इस हॉस्पिटर में अद्मिट किया गया था। हमें बताते हुए अफसोस हो रहा है कि दुबारा हाट अटेक आने की वज़े से उनकी नित्य हो गई है। उनका अंतीम संसकार करने के लिए उनके बेटे उनने घर ले जा रहे हैं। उनका दर्शन करने के लिए पूरा शहर उमर उठा है। हमारी पार्टी और स्टेट के लिए मेहनत करने वाले हमारे भाई साब का देहान सब के लिए बड़े दुख की बात है। जनता को उनसे बहुत सारी उम्मीदे थी। उनकी उम्मीदे अब सच करेंगे हमारे भारत द्वाज जी। उनके स्थान पर अब मैं इनको बिठाना चाहूँगा। भारत द्वाज जी, आईए। भारत द्वाज जी, मेरे एक छोटी से रिक्वेस्ट है। जैसा सोचा था बिल्कुल वैसा ही हुआ। आम प्राउड अफियो। बहुत मैना से मिली है तुम्हें इस सीट। इसे संभालना। इस सीट से मुझे हिलाने वाला ना है ना आएगा। इस सीट से मुझे हिलाने वाला ना आएगा। इस सीबी आए अंदर के लिए में मालिक की बहुत बड़ी पूजा चल रही है। तुम चाहते हो कि उसमें तुम्हारी समाध्री की भी पूजा की जाए। चले जाओ। ना में ऑगे तो स्कैनन अगर में मारोंगा, तो हिस्टरी में सुनाएधेगा। आप साचे नारायन, और कितना डाम बाकिए, पास सेकंड सर, परफेक्ट टाइमिंग सर, सर, आप कहीं तो रेट शुरू करें? फर्स्ट प्रेए तो गौड, नेक्स्ट पिपेर फो रेट सहाब ये सवन से आपके परिवार में समृद्धी, शुबलाब, सुक शान्ती आएगी शत्रों का नाश होगा आपको संपूर एश्वर्य प्राप्त हो इसके लिए माताजी के अन्ली जी ज़रा रुख जाहिए एश्वरी की जरूरत नहीं है चाहे तो मैं ही भगवान को दे देता हूँ आप आईश्मान भवक कह सकते हैं आपके लिए आयूश्य मांगना बेकार है कि इसको कितना देना है ये भगवान निर्णे कर चुका है तुम जादा बात कर रहे हो तुझे दिया हुआ टाइम एकसेस हो गया है स्टार्ट दे रेड़ ये उन से लेकर चीफ मिनिस्टर तक सब मेरा पैर चुकर आशिरवाद लेते हैं उससे कोई उची आवाज में बात नहीं करता किस गर में दीपक जलता है वहाँ धुआ छोड़ना ठीक नहीं बेसिकली मैं एक स्मोकर हूँ बचपन में पढ़ाई की जवान ही मैं आश्की है लेकिन एक लिमिट तक साथ ही साथ अची आदते भी अपना ही तू भी अपना ले मेरा हुक्म यहां का कानून बन जाता है तो है कौन जो मुझे सिखा रहा है मेरे बारे में सब कुछ पता करने के बाद ही तुझे इस के लिए में कदम रखना था कदम रखने के लिए इंविटेशन की जरूरत नहीं है इंफोर्मेशन काफी है मेरी कहानिया तुम्हें यहां की जनता से पूछनी चाहिए सब जान जाओगे कोसी चन्दा ममा की कहानी है बे साक्शाच श्रीक्रिष्ण भगवान मेरे रूप में फिर से जनम लिए है ऐसा यहां की जनता का कहना है यह है कहानी तू और कृष्ण भगवान ब्लड़ी फूल तुझे पता है कृष्ण भगवान का मतलब क्या है गंस को मारने राक्षफों का विनाश करने और रिशी मुनियों की लक्षा करने के लिए इस धर्ती पर उत्रे थे वो तुझ जैसा कुकरमी क्या जाने के भगवान क्रिष्ण क्या थे अरे मुझ जैसे सामान्य मनुष्य के सामने भी तू टिक नहीं पाएगा और खुद को क्रिष्ण का आउतार कहता है खुद को शेर कहने वाले तुम तो बहार के चुहे से भी छोटे हो ए फूर चार बदमाशों का अपने साथ रखकर अपने आपको दीस मर का समझने वाले तू है क्या चाहूं तो अभी मसल दू आफ्टर ओल सी बी आई का मामूली मुलाजिम है तू जब चाहूं तुझे कुचल सकता हूँ मैं CBI का मुलाजिम हूँ इसलिए अभी तक तू मेरे सामने सही सलामत बैठा है अगर मैं अपने असली रंग दिखाने पर आजाओंगा तो कितनी भी कोशिश कर ले तेरे जितने भी कॉंटाक्स सारे इस्तिमाल कर ले तुझे मरने से कोई नहीं रोख सकता कोई नाए अगल भगल के तीनो राष्ट के सीम से पुछो मैं कौन हूँ मेरे नेटवर्क के बारे में तुम चान जाओगे सुझे अपने नेटवर्क के जलवा दिखाऊं सुझाता रिपूर्टिंग सार प्रभाकर प्रभाकर रिपूर्टिंग सार यह मेरी रेंज है ज़रा अपने हाथ की गड़ी निकाल क्यों? क्योंकि तेरा टाइम खराब चल रहा है चल निकाल यह तेरी सीक्रेट लॉकर की यह बात तुझे? एक बार किसी शैतान का टागेट फिक्स किया तो उसके घर में बड़ा होने वाला पेड़ या उसका भोकने वाला कुत्ता भी हो वो मेरे कंट्रोल में आ जाता है बैरो सर, ब्रेट कंप्लीट हो गया इसके राशन कार्ट से लेकर पासपोर्ट तक सब कुछ जब्त कर लो तब ही ये जरूत पढ़ने पर हाजरी देगा सत्यनाराण सर इसका अंगुठा लेलो साहकड़ो को मार कर जो पैसे मैंने कमाये थे वो इतनी असानी से तुम उझसे चीन लेगा तुम मुझे क्या भागल समझता है तो मैं चुपचापतमाशा देखते रहूँगा एक कदम एक कदम भी तुनी अगर आगे बढ़ाया तुम मैं इसका भी जाओ रादूर्या ड्यूटी के लिए मैं मरने को भी तयार हूँ सर लेकिन इसे मत छोड़ियेगा सर सत्यागिरा पर चलने वाला छोटा आदमी बढ़ा बन सकता वही बढ़ा आतमी जब बैमानी की रापर चलता है तो सीधा परलोक सिधार जाता उन्हें के सिंगासन पर ये देश्त्रोही जच नहीं रहा है रिमोव दे बॉड़ी, रिकवर दे थ्रोन मा, लड़के वालों के आने का टाइम हो क्या है? सब तयार है ना? तुम्हारी बेहन को छोड़कर सब तयार हैं तीन घंटे हुए अब तक तयारी हुई अरे उसकी शादी है, टाइम तो लेगी ना? अजे, सामने पैदा हुई बच्ची की शादी हो रही है यहां मरने की उमर हो गई और अभी तक शादी नहीं हुई वो देखो, वो आ गए कैसा लगा दूला? धार लगी दलवार जैसा है चश्मे उतारो, और जड़ा देखो, मीठी वाली छुरी भी है यह क्या बाजे? वो दूले की बड़ी बैन है मामा पाप्रे, देखते हैं चबड़ी निकाल देगी नमस्ते चड़ती है तो उतरना मुश्किल उतरती है तो चड़ना मुश्किल क्या करूं में तैरा? यह मेरी बड़ी बेटी है, महालक्ष्मी MBA कर चुकी है महालक्ष्मी फाइनस कंपनी की MD यह हमारा बड़ा बेटा है CBI में जॉइन डारेक्टर के पोस्ट पर है अरे बीटिया के बापू के बापू का फोटो है बापू की फोटो नहीं है, तू चुपचा बैट लड़का लड़की एक दूसरे को पसंद करते हैं फिर हमें और क्या चाहिए? इनका आपस में एक दूसरे को पसंद करना काफी नहीं है ये दहेज अच्छा देंगे तो शादी होगी अब बोलू, क्या तुम इसके लिए तैयार हो? एक सीबिया अफिसर के सामने दहेज लेना और देना दोनों ही गुना है अरे तू चुप हो जा बेटा, आप पूछो ना बेटी लड़की वाले हैं हूं हमें चाहिए एक लाख, चौबिस हजार, तीन सौ पच्चिस रुपए और ये पैसे तुम्हें शादी से पहले देने होंगे बापरे बापरे, ये तो लोन अमाउंट है ये क्या है बेटी, मांगना है तो छे लाख या साथ लाख मांगना चाहिए ये एक रुपया, दो रुपया का क्या मतलब है बेटा? ये आप अपने बेटे से पूछे और इनके पीछे छुपएवे टू बाई टू से भी पहले इन दोनों का रिष्टा तो तय हो जाए फिर हमारे बीज की मैथेमेटिक सॉल्ब करेंगे शागुन की थालिया बदली कीजिए, वर्णा मूर्थ निकल जाएगा अम्पूर्वस्वातस्वितुर्वर्णयंपर्को देवस्यदीमाइदियो योना प्रचो दयात अरे कोई इसका पूपन करा? अरे ये लिजी, टेंशन मत दीजिए, सब छीक हो जाएगा ए चुपकर, जब देखो नाटक करती रहती है ऐसे शुप मौके पर ऐसे मन्हुस को लाना ही नहीं चाहिए ओर डेज हो, भेज़कर पीछा चुड़ा लो तेरी इतनी हिमत, तुने मुझे पे हाथ उठाया? चुप रहो, बुज़गों की बेज़दी करोगे तो आगे पीचे कुछ नहीं देखूँगा तुमने आखिरे ने क्या समझ रखा है? तुम्हें धर्म के बारे में, ब्यभार के बारे में, संसार के सारे अच्छे नियमों के बारे में बताने वाले यही लोग है उस जमाने को और अपने जमाने को अगर किसी ने चोड़ कर रखा है तो यही देव समान बुज़ग लोग है अगर बड़े बुड़े रास्ता नहीं दिखाएंगे तो हमारे देश की संस्कृती देखते ही देखते खत्म हो जाएगी मनुष्य में प्रेम नहीं रहेगा, बच्चों के चेरे से मुस्कान हट जयेगी, प्यार वाले निवाले नहीं होंगे, लोरिया नहीं होंगी, दादा दादी की कहानी भी नहीं रहेगी अगर ये लोग ओल्ड एज होंस में चले जाएंगे तो हमारा भविश्य फिर से स्टोन एज में चला जाएगा आप हमारे महमारों इसलिए छोड़ रहा हो दूसरा कोई होता तो ऐसा सबक सिखाता कि याद रखते अगर आफर क्लोज हो गई तो अच्छा दामाद मिस कर दोगी तुम्हारे नजर में तुम्हारे लाएक कोई लड़का है तुम्हारे सामने ही तो है मा क्या हुआ भारतवाज यहां अकेले बैठ कर क्या सोच रहे हो इस प्रदेश को उपर कैसे ले जाओ यही सोच रहा हूँ बैठ के उस ग्रीन प्रोजेक्ट के डील के बारे में मैंने और मेंदर ने सारे डिसकर्शन कर लिये हैं हमारे एक्सपेक्टेट पेमेंट के अलावा 50% पार्टनर्शिप भी देने को तैयार है आपको बस इस प्रोजेक्ट में आने वाले लीगल प्रोब्लम्स को सॉल्व करना है सर तुम्हें अकल है जीज सेक्रेटरी होकर प्रेपास ऐसे प्रोपोसल्स लेकर आते हो इस फाइल पर अगर तस्तकत करूँगा तो पता है क्या होगा सद्यों से इसी जगह पर चीर है 125 जंगली जाती वाले इस प्रोजेक्ट से बेघर हो जाएंगे इस ग्रीन प्रोजेक्ट से भूड़े बच्चे और अतमर्थ सब के सब परबाद हो जाएंगे उन लोगों के लिए कुछ अच्छा करेंगे तो जंता हमें प्यार करेगी और वोटो से लाद देगी नहीं तो करोडों रूपे खा गए ऐसा कहेंगे मूँ पर थुकेगी मेरे टेबल पर ये फाइल आगे से नहीं आनी चाहिए अगर ये बात तुम्हारे मामा जी को पता चली तो तुम्हें परेशानी हो सकती है अपने रास्ते में आये बड़े पापा को नहीं छोड़ा तो वो तो मामा है पैनर जी डॉक्टर पेशेंट को इंजेक्शन देने से पहले हैं ऐसा क्यों करते हैं? सिरिंज में एर ब्लॉक हुआ तो वो एर बबल सीधे आदमी के बॉड़ी के नसों में जाकर हार्ट बॉल्प्स ब्लॉक कर देता है जिसकी वज़े से इंसान की मौत हो जाती है मामा और मेरा एक ही प्रेंट है और वो रोज शाम को दो पैक ज्यादा पी कर निकलते हैं आज का पैक लास्ट होगा उनकी मौत कैसी हुई? ये पोस्ट मॉटम से भी पताना चले है प्रेंट के बगार युज गुंडे का चेप्टर टरिफिकली क्लोस किया तुम्हे वेरी प्रॉड ओफ यू प्ली सिट डाउन तैंक यू सर् नाओ कमिंग तुद पॉइंट ये हैं सेंटरल हर अफिस से आया हुए स्पेशल ओडर इस बीच हाली में मारे जाचुके एक सिम की डेथ पर सिम को उनकी पार्टी के कुछ मेंबर्स पर शक है और इस तरह के केस के लिए तुम्हारे जैसे डेडिकेड़ ओफिसर ही चाहिए तुम्हारा टेलेंट और ट्रेक रिकॉर्ड देखकर इस केस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए तुम्हें ही डेप्यूट किया है और तुम्हें इस काम पर इसी पक जाना होगा यहार्टिस तैंकि यू सर लेकिन हमारे सी एंस सहाब की नाच्छलल डेट ड्यू टू हार्ट अटेक हुई है यही वेपर में पढ़ा था मैंने यूर राइट बट ओपोजिशन पार्टी वालों का मुव बंद करने के लिए जनता को डाइवर्ट करने के लिए ऐसे ट्रिक्स प्ले करना पॉलिटिशन के लिए मामूरी बात है केस फाइल राजीव तैंक यू उनके सीम होने के पहले से ही मैं उनका छीटमेंट कर रहा देखे सर मुझे उनकी फाइमिली की टोटल हेल्थ हिस्ट्री की फाइल चाहिए हूए उने जो आया था वो एक मैसिब स्ट्रोक था एन डाट इस हन्रेड परसंट नाच्रल स्ट्रोक तुमारी भेजी हुए सारी फाइल स्टडी की है मैंने चीफ मिनिस्टर को फार्स ट्रोक आने के बाद डॉक्टर ने जो भी ट्रीटमेंट दी वो बिल्कुल करेक्ट है उनके बॉडी कंडिशन के हिसाब से सेकेंड स्ट्रोक आने के बाद उनके जीने के चांसेज बहुत कम दें हॉस्पिटल में रेकॉर्ड हुआ CCTV फुटेज यही है सर यह डिस्टरबन्स क्यों है? उस दिन ठीक इसी समय हमारे हॉस्पिटल में सभी CCTV कैमरे के फुटेज में ऐसा ही डिस्टरबन्स आया था सर उसी समय आपके हॉस्पिटल में पावर फ्लक्चुएशन जैसा कुछ हुआ था क्या? ऐसा होने का कोई चांस ही नहीं है सर हमारे पास हाई क्वालिटी एलेक्रिकल पावर सिस्टम है सर ओपन दर डोर अलो जी कहिए टीवी नाइन न्यूस चैनल येस जिस दिन मुख्यमंत्री गुजरे थे उसके सुभा के साड़े पाँच बजे आपके चैनल में कौन सा प्रोग्राम टेलीकास्ट हो रहा था उस समय हमारी चैनल में भाक्ती प्रोग्राम टेलीकास्ट हुआ था उन्हें जो आया था वोई मैसिव स्ट्रोक था एंड़ एस उनके बोडी कंडिशन के हिसाब से सेकंड स्ट्रोक आने के बाद उनके जीने के चांसे बहुत कम थे मतलब स्ट्रोक आया सीएम टीवी देखते देखते मर गया क्या उस समय हमारी चैनल में भक्ती प्रोग्राम चलेकास्ट हुआ था सीएम भक्ती प्रोग्राम देखते हुए क्यों शौक से मर गया सीएम की आँखों में डर दिखाए दिया डरने की वज़ा क्या हो सकती है पीसी टीवी कैमरा फुटेज में ये डिस्टरबंस आया था मतलब जो सीएम देख रहा था वो भक्ती का प्रोग्राम नहीं था कुछ और ही था जिस दिन सीएम गुजरे ऑस्पिटल बैक्यार्ट में ड्राइविंग तुम ही कर रहे थे उस दिन बैन में क्या हुआ था मैंने पूछा उस बैन में क्या हुआ था नहीं था कर दो कुछ कुछ सर, अब सब कुछ हमारी कंट्रोल में है CM जो भी चैनल आउन करें वो वही देखेंगे जो हम चाहते हैं इस राचे के सबसे बहाल इंसान लोगों के चहेते नेथा जिन्हीं लोगों का दिल जीतना बखो भी आता है हमारी चीफ मिनेस्टर का असली दूप सब के सामने आ गया है लर्कियों के साथ ये अश्लील व्यभार का टेप स्टूडियो एन के हाथ लग गया है वो विजूल्स एक्स्क्लूजिबली आप के लिए इस विजूल्स को देखर जन्ता शौक्ट हो गई है जिसे जन्ता भगवान की दरह मानती है उनके इस बरताव से जन्ता में क्रोध है और उन्होंने राजी में तोड़ को शुरू कर ली है यह संसरी खेस कबर सुनकर पार्टी के सारे कारे करताओं ने आत्मा हट्या कर ली है सी एम के बेटे के कहने पर उस दिन मैंने सिश्टम को है किया था अत्यारे चाहे जितने भी शातिर क्यों ना उन्हें छोड़ूंगा नहीं क्या सर बहुत हैपी लग रहे हो एक्सेम का केस सॉल्व कर दिया क्या आपको यह तो नहीं लग रहा है उनका मडर हुआ है सर आप जो केस डील कर रहे हैं वो आपको थोड़ा डेंजर नहीं लग रहा रवेंद्रा क्लियर बोलो मुझे गोल मौल बाते पसंद नहीं फिर मौत को घर का रस्ता क्यूं दिखा रहे हैं कॉफी ठंडी हो रही राविंद्रा पीलो इसे थेंक्यू सर शर्मानी चाहिए तुम्हें तुम अपने जूनियर्स के लिए क्या एक्जांपल सेट कर रहे हैं मौत से डर रखता है तुम्हें अगर तुम्हें चूडियां ही पहननी है तो जा कर कोई और जॉप कर लो ब्लडी फूल बोल्स वाट नॉंसेंस इस आपने ही कली को सब के सामने पीट रहे हो तुम कोई C.B.I. अफिसर हो या रास्ते के गुंडे हो C.B.I. का क्या मतलब होता है ये तुम्हें पता भी है या नहीं मैं आपको किताबी मतलब समझाओ या वो मतलब समझाओ जो ये जानता नहीं वाट दो इमीन आइमीन C.B.I. का मतलब Central Bureau of Investigation जो B.I.P. की सिवा करने के लिए नहीं होता You are crossing your limits You are talking to your superior I know with whom I am talking to मुझे पता है मैं किस से बात कर रहा हूँ और मुझे पता है मैं क्या बात कर रहा हूँ एक वक्त था कि सोसाइटी को क्लीन करने के लिए C.B.I. बना था और अभी सिर्फ बड़ी बाते करने के लिए रहे गई ये C.B.I. I am sorry sir मुझे से अंजाने में बहुत बड़ी खलती हो गई अगर आप ये C.C.C. सच्चे ऑफिसर को दोगे तो आपकी पार्टी वालों को और वेरोधी पार्टी वालों को आप पर कभी शक नहीं होगा यही सोचा था मैंने और जैसा कि आपका प्लैन था इस केस को पोस को दिया गया था लेकिन उसने आप से ही दो कदम आगे सोचते हुए इस केस को फिरिंशिंग स्टेज पला के खड़ा कर दिया और इसमें आपका हाथ है ये जानने में उसे जादा वक्त नहीं लगेगा उसे रोगना आप हमारे बस का नहीं है उसे इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में क्या है वो ही तो पता करने की कोशिश की थी सर हमारे CBI ओफिसर्स ने सेंट्रल कमांड कंप्यूटर सर्वर में हमारे दिमाग को चक्राने वाला एक फायरवाल सिस्टम क्रेट किया था सर फायरवाल सिस्टम वो क्या है इंडिया में CBI की छे जोनल हेटकॉटर्स है यह हैं दिल्ली, मुंबई, कोलकोता, चैन्नाई, बैंगलोर और हैतरावार यह सब जोनल हेटकॉटर्स सबको मिलाते हुए हमने एक सेंट्रल नेट्वरकिंग सिस्टम क्रेट किया है इसके जरिये किसी भी एक ब्रांच का फायल दूसरे ब्रांच वाले कहीं भी और कभी भी देख सकते हैं जरुरत पढ़ने पर एक दूसरे की फायल आपस में एक्स्चेंज भी कर सकते हैं लेकिन बोस का क्रेट किया हुआ फायल कोई एक्टिवेक नहीं कर सकता है उसके अंदर क्या है पता नहीं कर सकते हैं बोस के अलावा कोई भी इसे ओपन नहीं कर सकता है आसान शब्दों में बताऊं तो इस investigation फाइल के चारो तरफ उसने एक रक्षक दिवाल बना कर उसके बीच में एक किला बना दिया है ये total security process हो ही personal firewall system गोलते हैं सर्थ हमारे जैसे hackers इस फाइल को जबरदस्ती access करने की कोशिश करें या temper या destroy करने की कोशिश करें तो ये चीज हम पर ही भाड़ी पर सकती है इस बीच उसे कोई मार डाले या department से निकाल दिया जाए या फिर उसे kidnap ही कर लिया जाए तो बात बन सकती है कैसे? department rules के हिसाब से CBI वाले अगर central database में अपना status update करते हैं जैसे boss is dead, suspend हुआ है, missing हुआ, terminate हुआ या कोई और reason से गाइब हुआ तो ये investigation report file automatically accessible हो जाएगी और तुरंद प्रेजिडेंट अफ इंडिया को, central home minister को, governor को, media को ये सिर्फ एक second में पहुँच जाएगी boss अके लिए ही इस case को complete करके final report दे सकता है sir, Rajesh, you may go now ये उसने ऐसा चक्रव्यू बनाया है, जिसे खुद अभी मन्यू भी नहीं बेच सकता है sir, समझ्यारा क्या होगा उसने जिस चक्रव्यू को मेरी लिए रचा है, मैं उसी में उसे अभी मन्यू बना दूँगा आओ बेटा हरे वा, करेक्ट टाइम पे आयो चलो जल्दी से रेडी हो जाओ, निकलना है इतनी क्या हर बड़ी है मा, वैसे कहां जा रही है मैं अकेली नहीं जा रही, सब साथ में जाएंगे अपनी नन्दिनी की शारी हो जाए तो मैं मन्दिल में जाऊँगी, ऐसी मैंने मन्नत मागी थी जो आज पूरी हो गई है मुझे आजन काम है मा, मैं नहीं आ पाऊँगा, आप रोग जाएंगे मैं कहूंगी तो भी, आप नहीं आऊँगे क्या वो बहुत हो गया बहाना चलो तयान हो जाओ कर अक कर घड़न प्रinumgy हो टूट हो खर हुआ हाँ हुआ हुआ तो किस्ट Ara हुआ प्रॉट हुआ ऊजर हुआ प्रॉट हुआ अ दो ईख कि लग जढ में उक 17 कि अब aussे मूट वे अँ। वोँ अँ। अँ। अज। पंद सब्यप्य के पंद वोड़स सब्यूस वोड़स सब्यूस समय हुआ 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 शोरत करने लिए ओूल बाचाओ प्राचाओ बच्छाओ बाचाओ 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 धास, भास. मा. अया, पास. नंदी न, सुभब बेटा. भीताजी. मा. बेटाजी. कोफुछिछ करो पचा बएया. बेटो अया. हुआ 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 है हुआ हुआ है zacषब नुण हुआ है ऑन्या एक वड़ श्याम yum जो दुश्मन मेरे रास्ते में आता है, मैं उसे हमेशा के लिए बंदी बना ले दो डॉक्टर, कैसी कंडिशन है इसके? सर पर मार्च जदा लगी सर लेकिन कोई खत्रा नहीं है, सिर्फ तीन मेने की ट्रीटमेंट चाहिए इने, फिर ये नॉमल हो जाएंगे इसे ना तो मरने देना है, ना जीने देना है अगर से जबने एक हमार आ वी गाए, तो एधरीएं इफेक्ट कर चुकी होगी, कि इनीका भ्रेन एक ऑपाइट पेपर की तरह ब्लैक हो चुगा होगा तो इमेडियेटली मेडिसिन्स मंगा कर ट्रीटमेंट चालू कीजिए दुनिया का सबसे अकलमंद इंसान कहीं ने कहीं घलती जरूर करता है इसने भी वही किया है इस केस के इन्विस्टिगेशन की सारी डिटेल्स की फाइल बनक इसने फाइर वॉल के सिस्टम में लॉक कर दिया है जिसे सिर्फ यही खोल सकता है बहुत ही अद्बुत दीवार इसने बनाया लेकिन एक छोटा सा होल बंद करना भूल गया वही होल हमारे लिए सिंग द्वार बन गया कैसा होल? वोलंटरी रिटार्मेंट वोस ने वोलंटरी रिटार्मेंट लिया है यह स्टेटस सिस्टम में एंटर करते ही फाइल कभी एकसेस नहीं होगी बैनर जी, इमीडियेटली इसकी फैमिली को अपने कंट्रोल में मैंने जो बोला अगर वो नहीं सुनोगे तो कोई जिन्दा नहीं बचेगा ना तू ना तेरी फैमिली तुम नहीं जाहोगे ना मैं इसकी इज़त के साथ खेलू उसे कुछ मत करो, हम तुम्हारी बात पानने के तैयार है प्रसाद, हमारी कोई भी चाल अननेचुरल ना लगे पबलिक के आखों में दूल जोकने के लिए उस पर ड्रंकन ड्राइव का केस बना इस तरह से मैंने तुम्हें एक जिन्दा लाश बना कर रख दिया था लेकिन मेरी बदनसीबी कि कुमा में रहते हुए तुम्हारी एक दिन सांसे रुख गई ऐसा नहीं होना चाहिए मेरी टेंशन और बढ़ गई क्योंकि ये मेडिकल साइंस को भी पता नहीं चला कि तुझ में जान वापस कैसे आ गई फिर मेरे सारे टेंशन दूर हो गए और तब मैंने स्टार्ट किया नया गेम और उस गेम को मैंने नाम दिया ओपरेशन कोड से ओश में आने के बाद तू जिस दुनिया में जी रहा था वो मेरी ही बनाई हुई दुनिया थी जिन लोगों से तू मिल रहा था वो सब तेरे लिए अंजान थे मैंने तेरे आसपास इतना कन्फूजन पैदा कर दिया कि कौन तेरी मा है और कौन तेरा बाप तू समझ ही नहीं पाया मदार्स नोबडी कैं स्टेंड इन फ्रंट आफ ये पावा तू मेरा कुछ नहीं भी गाड़ सकता है तुझे पता है क्यूं अब तेरा सी बी आई से कोई संबंद नहीं रहा कोब्रा के हलक से जहर निकाल लिया सिर्फ तू डस्ता रहेगा लेकिन असर नहीं होगा अबे बिजली गिरने के बाद बादल की कड़गाट भी हम लोगों को एक सेकंड लेट सुनाई देती है देहकते हुए इस चलते हुए सूरज को भी एक घंटे का ग्रहन लगता है तेरी हुई तो क्या हुआ ऐसा नहीं कि तेरा फैसला नहीं होगा पाफ कांथ होकर ही रहता है अल्रेडी तेरे सारे पंख काट दी अब इतना क्यों उड़ रहा है मेरा टेंपरेचर इतना है कि तेरा टीने टेस्ट करने के लिए उठी बर्राग भी नहीं मिलेगी तुझ से खलती हो गई कि तुने मेरा नाम गोड़ से रखा गोड़ से भी वाइलेंट था और बोस भी वाइलेंट थे तुझे समझ में आया ये मुझे पता नहीं लेकिन एक चीज मुझे समझ में आई है गौड से यानि गौड ने बोला कि तेरा पैसला मेरे हाथ हो होगा अभी मैं तुझे नहीं मारूँगा जानता किसलिए मेरे हाथ हो मरेगा तो तेरा नाम इदियास में लिखा जाएगा जिस दिन तेरा बाप दुनिया के सामने उजा कर होगा उस दिन तु सड़क पर मरेगा, तु कितना घटिया है, ये मैं सब को बताऊंगा चीफ मिनिस्टर, तेरा चाप्टर क्लोज करने का काउंट डाउन शुरू हो गया है, इस खेल की बाजी मेरे हाथ है, है, खेल तुने शुरू किया है, खतम मैं करूंगा, तेरे और मेरे वीज का फासला सिर्फ तीन फूट का रहेगा, आज के बाद तेरी तरह बढ़ाया हुआ मेरा हर कदम तेरे विनाश के लिए होगा, तु बचना भी चाहे तो, जमीन के अंदर थस्ता ही चना जाएगा, तु भागना चाहे का तु भाग नहीं पाएगा, तुझे छुपने के लेना, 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 लेना दॉक्टर साब ने कहा, हमारे हॉस्पीटल में एक आदमी कोमा से बाहर आया है, आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, बस माबाप की एक्टिंग करके उसे मना लेना है, और अगर आपने असान नहीं किया, तो आपके बेटे के साथ साथ आप भी नहीं बचेंगे, हमारे कारेक्टर की वचे से हम बातों बातों में पती-पत्नी बन गए, यह जूट है मुझे पता है, लेकिन यह सच होता तो मुझे बहुत खुशी होती, हेलो हेलो, तुमने जिस कारेक्टर की आक्टिंग की बहुत अच्छी की, जितने पैसे तुमें मिले उसे ज्यादा तुम लिपकी हो चिपकी हो उससे, बस हां बस, तुम्हें देखती हूँ तो जलन होती है मुझे, अब यह सच और जूट का नाटक बहुत हो गया, चलो निकलो यहां से, हलो, लीगली मेरे पास मैरेच सर्टिफिकेट भी है, और मैं चाहूँ तो इन्हें अपने साथ मुंबई भ और तुम हो कि यसे कुछ कहते भी नहीं हो, जवाब दो इसे, यह मेरे पती है, चलिए शलते हमें, पती बोलेगी तो दात तोड़ दूँगी तेरे, यह मेरा होने वाला पती है, चलो चल यहां से, यह मेरे पती है, अब दोच, देखो निउस में क्या आ रहा है, हमारे एक प्री प्लैंट मॉडर था, और यह सब करने वाला एक गोड़ से नाम का आदमी है, जिसने अपना एक बारे जुल्ब सरकार के सामने किया है, जिससे पूरा राष्ट रहे लिया है, अब हम सभी को इंतिजार है कि इस विशे पर नहीं है, लेकिन इल्जाम अपने उपर समझ नहीं आ रहा है, यह करना क्या चाता है, वो क्या करने वाला है, यह मत सोचो, अब जल्दी से जल्दी तुम्हें ही कुछ करना होगा, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए संसनी खेस खबर यह है कि गोडसे ने पुलिस डिवस्था पर सवाल खड़े कर दिये हैं, करता गायब रहा यह मुच्रिम, आज SMS करके प्रजा में संसनी मचा रहा है सोचो, यह निउज आखिर है किसके लिए, वन अन हाफ यहस पहले हमारे डिपार्टमेंट ने नाच्रल डेथ कहकर क्लीन चिट देकर क्लोस किया था, XCM डेथ केस, अभी कोई गोडसे नाम का आदमी कहता है, मैंने मर्डर किया है और उस केस को वापिस री ओपन करवाना च अरे, अरे, बी क्या थे, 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 हलो, बोस, मेरा नाम सुनते ही तेरे पैरों तोले जमीन निकल गई, यह अच्छी बात नहीं है, तुझे मजा ऐसा एक जटका देता हूँ, देख तेरे टेबल पर रखी हुई, वो चौथी वाली फाइल, एई, इस फाइल की टीटेल्स तुझे कैसे पता? Stupid question, चौथी क्लास में पढ़ने वाला बच्चा भी, ऐसा सवाल नहीं पुछेगा, don't forget about my network, MRO, collector, minister, governor, मैं, NGO, इतनी लोगों का पास कियावब प्रोजेक्ट है ये, कोई दसफी क्लास का प्रोग्रेस रिपोर्ट नहीं है, इसमें अपनी टांग अड़ा कर तुमेरा कुछ नहीं बिगाड सकता, कैसे बिगाडना है मुझे पता है, तेरे बेनामी प्रोजेक्ट के लिए बड़े लोगोंने किस तरह ठपा लगाया, ये मैं अच्छी तरह से जानता हूँ, धोके से अपने बड़े बाबा को मरवाया तुने, 10,000 एकर जमीन पाने के लिए, 125 जातियों में से 5,000 आदिवास में दफन कर दिया, तेरे किये हुए सत्याकांट और काले कारनामों का कच्चा चिठ्था मेरे पास सुबूतों की शकल में मौजूद है, कुछी घंटों में मैं इसे प्रेस के हवाले कर दूँगा, उन्हें पता चलते ही तेरी पद्वी चली जाएगी, प्रजा तुझे प रहे हो ना बोस? शौक लग रहा है क्या? मैं तुमसे हमेशा तीन किलोमीटर की दूरी पर रहत हूँ, तुम्हारी परचाई भी मेरी हुलाम है, तुम जो सोच रहे हो वो होगा नहीं और जो होगा वो तुम कभी सोच भी नहीं सकते झाल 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 यह हमेशा मेरी नजरों के सामने रहेगा, उसकी छोटी सोच जहां खत्म होती है, वहां मेरी शुरू होती है एक्सीम का मडर करने वाला गोट से रिंग रोड पर है, यह बात मीडिया को पताओ मामा ठीक है भांजे, लेकिन तुम समल के रहा ना ख zijn आइज तुम् झाल औरे ओ, CM इंसानों को मारना, तेरे लिए स्कॉच पीने जितना असान है लेकिन एक इंसान को जिन्दा रखना तेरे लिए कितना मुश्किल है यह मैं तुझे अभी बताता हूँ जो खेल तेरे साथ खेलने वाला उस खेल का नाम तुझे बता है मौत का खेल अब मैं भागने वाला हूँ दावेदो पकड़ के बता मुझे अफिसर अलर्ट अन्द फोर्सेस जाहे जो हो जाहे ग्रीन प्रोजेक्ट डीटेल्स बाहर नहीं आनी चाहिए उससे किसी भी हाल में पकड़ो कमान मूव एइ स्टॉब हैं अब मूव वोलॉंटरी रिटार्मेंट से इसका चैप्टर क्लोस करने के लिए सोचां तो वही ब्लैंड मुझे भारी बढ़ रहा है रूट बदलकर मेरी किस्मत बदल रहा है वो मरनी के लिए चाहे जितनी भी कोशिश क्यों न करें उससे किसी भी हाल में मेरे पास सिंदा लाना है तो इसके ओपसिट वी में जाते रूसे पकड़ो परीक क्या है ये बाइक रोड पर नहीं चल रही लग रहा है मेरे सिर पर चल रही है शेड़ो फोर्स उसे पकड़ो ओफिसर वो नहीं रुका तो मेरे दिल के धड़कने रुक जाएंगी तुमसे ट्रोल नाका कितनी दूरी पर है जब तो जलाल तो आई बला कोटाल तो हे बागॉन तर उसे लॉक कर दिया गया सामाली सार, आपका बीपी बहुत बढ़ता जा रहा है मेरी भकती भी बहुत बढ़ रही है हर कोई भगवान से अपनी उमर बढ़ाने के लिए मांगता है और मैं दुश्मन की उमर बढ़ाने के लिए दूआ माँग रहा हूं पर एह ऐइ टिक करोई से किसो पर मόसी जाamed जा हुगया है एप द ciस Libra भोगया प्ली आखे हो कि जोड़ीट यह सब्सक्राइब मेरे फार्म हाउस में लेकर आपको फेल खार्म हाउस में लेकर आपको wid्सक्राइब में लेकरण जेकर आपको तोạnh में लेकर! युर! कर दो कर दो और गर दो अटने को हैं मैठम, XCM को मारने वाला गोड़से टीवी पर लाइब आ रहा है मैठम इस इस What nonsense, ये गोड़से कैसे ये तो हमारा CVI officer boss है Boss ही गोड़से है XCM को मारने वाले गोड़से के पीछे कुछ लोग बड़े हुए है इन लोगों का और गोड़से का आखिर क्या संबत है सुनो, तुम उसे रोक नहीं पाऊगे किसी भी तरह से आती हुई ट्रेन को रोको Boss मरने के लिए ट्रेन के सामने दौड रहे हैं और उनके पीछे दौडने वाले किसी एक को पहचानते हो टीम को लीड करने वाला और कोई नहीं प्रेजेंट से हम हारा द्वाज का चीफ सेक्योरिटी ओफिसर है वाट? सीयें का सेक्योरिटी चीफ? येस, ये बोस का जरू कोई प्लान होगा वो हमें कुछ बताने के कोशिश कर रहे हैं क्या है? What is that? इस डिद का इस केस से क्या सम्मंध होगा? क्या होगा? क्या होगा? क्या होगा? Where is the server room? 2005 सुभाष चन्र बोस IPS डेटाबेस ओपन करो इसमें बोस इस डेट ये एंटर करो माड़म, he is voluntarily retired उसके जिंदा रहतिया में स्टेटस पर डेथ कैसे लिखते मेंडा? Do what I say! हमारे राजय के XCM की डेथ is a provoked murder through hacking Sir, I'm Avantika, I'm NTV reporter आख के लिए फोने, sir Hello Mr. Boss, this is Indrani, CBI Deputy Chief from Delhi आपका डेटाबेस ओपन किया है and we are back in duty now इस डेथ केस की गुपती हमने भी सुलजा लिये अब अपने डेपार्टमेंट का पावर किया है उन लोगों को दिखाए Thank you मैं मारने वाला ही हूँ, मरने वाला नहीं हूँ, बेवकुपों अरे तेरी माने तुझे क्या खिला कर बड़ा किया है Hey! Hey! सर एक्सियम को आपने मारा है ये बात दिली की स्पेशल टीम को पता लग गई है सर सर एक्सियम के मरड़ केस में भारतवाज के आप गुलाम बन चुके थे साथे ऑफिसर बोस को को मा में भेज कर उसे वॉलंटरी रिटाइन्मेंट दिला कर उसके आइडेंटिटी बदलने की नाजायस कोशिश किये है आपने इतनी मेहनत से बनाये हुए मेरे सामराजी को तुने एक पल में तितर बितर कर दिया मैं नहीं छोड़ूंदा तुझे इस अंधे कानून से बचने के लिए आइसीयू से सेफ जगे भला और कौन सी हो सकती है एए तु यहां कैसे आया एए तूने तो मुझे उपर पहुचाने की पूरी तयारी कर ली थी और अब यहां आकर सो रहा है तु मुझे लगता तो अब तक समझ गया होगा कि मौत पर भी मेरा ही कंट्रोल है डोंट फगेट आइम फ्रम सी बी आई एए शिकारी को शिकार बनाने के लिए मुझे आदा सेकंड लगता है और उसका हाल तेरे जैसा होता है बोस मैं ही जीतूंगा एए मुझे बदलने की कोशिश की नहीं बदल पाया किट्नैप करने का सोचा नहीं कर पाया मुझे यहां आने से रोकने की कोशिश की नहीं रोक पाया बुराई की जीत होती है ऐसा किसी भी इतियास में नहीं है बेवकूफ और तू ऐसा कर भी नहीं पाएगा चाहे चिद्री कोशिश कर ले एह कुछ भी बोल ले तू लेकिन मैं इस राजज का लीडर हूँ लीडर्स और लेज़न्स अर नौट बॉन आउट अउट अफ इमोशन्स नेता हिसाब किताब से पैदा नहीं होता यू फूल प्रजा के दिल से पैदा होता है जब कोई बच्चा पैदा होता है तो उसे किसी महान नेता का नाम देने का सोचते है ये सोच माबाप के दिल से आती है तब ही वो नेता महान बनता है लेकिन तून नेता के नाम पर कलंक है अच्छाई को बुराई में बदलने वाला भरस्ट नेता इंसानों का कतल करने वाला कातिल उन्हें कीडे मकोडे समझने वाला हैवान तेरी बाकी सिंदेगी जेल में कटेगी वही की रूखी सुखी खाएगा सब इन पर सोएगा तू Be prepared to face it Arrest him Take him Horse अगर मेरी हस्ती नहीं रही तो मैं तेरा भी नामों निशान मिटा दूगा जब कोई तब करता है तो भगवान प्रकट होते हैं लेकिन कोई खलत करेगा तो ये बोस प्रकट होगा किसी ने अगर इस लाइन की लाइन को क्रॉस किया तो उसकी जिन्दगी यहीं खतम हो जाएगी सत्यानाराइन आक्शन कितने मज़े शुरू हुआ था कितने मज़े क्लोज हुआ इस आठ मिनिट में कितनी गोलियां चल गई चार गोलियां सर कितनी लाशें गिर गई दो लाशें सर इस आठ मिनिट में बोस पोज इन आक्शन ऐसा लॉग बुक में इसी पक्त एंटर करो इस केस इस क्लोज Dispose the bad leader and select a good leader आइसे के लिए और्य के